तो बेटा इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, इसके कुछ और फीचर्स देखेंगे हम object oriented oriented programming के। तो पहला फीचर जो हम ले रहे हैं वो है इनहेरिटेंस। दो तो हम, तीन तो हम पढ़ चुके हैं, क्लास एंड ऑब्जेक्ट और एनकैप्सुलेशंस एंड एब्स्ट्रैक्शंस, है ना। तीन तो हम पढ़ चुके हैं, चार पढ़ चुके हैं। इनहेरिटेंस है हमारा ये। इनहेरिट का मतलब क्या होता है बेटा, किसी भी चीज़ को इनहेरिट करना, ठीक है, इनहेरिटेंस कहलाता है। जैसे रियल लाइफ में बच्चे अपने पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज़, जैसे आपने देखा होगा किसी के मम्मी पापा की हाइट अच्छी है तो बच्चे की भी नाइन्टी परसेंट हाइट अच्छी होती है ना ऑटोमेटिकली। वो उनको सिंपली क्या है, वो इनहेरिट आपने किया, उनकी प्रॉपर्टी को आपने इनहेरिट किया, उसका यूज़ भी किया और अपनी भी कुछ नई प्रॉपर्टीज़ जनरेट करी। तो सिंपल वही आपका लॉजिक है। इनहेरिटेंस में आप यहाँ पर सिंपली एक क्लास बनाते हैं, इसके कुछ प्रॉपर्टी है कुछ, तो देखिए ये हमारी क्लास है, इसके कुछ मेंबर्स हमने बनाए, प्रॉपर्टी बनाए, ठीक है। अगर इन्हीं मेंबर्स को इन्हीं मेंबर्स को जो बिहेवियर है, जो कुछ मेंबर है इसी क्लास में, अगर मैं इन्हीं मेंबर को यूज़ करती हूँ तो सिंपली आपकी कहलाती है इनहेरिटेंस कहलाता है, इनहेरिटेंस। पूरा पूरा चैप्टर है, आगे हम पढ़ेंगे। तो सिंपली हमने यहाँ पे क्या किया, पब्लिक, यहाँ पे मैं अगर लिख देती हूँ पब्लिकली या प्रोटेक्टेड, है ना। मतलब इसमें क्या है बच्चे, यहाँ से क्या हुआ, इसने यहाँ से इसको इनहेरिट कर लिया, है ना, पब्लिकली इनहेरिट कर लिया या प्राइवेटली या प्रोटेक्टेड। मतलब सिंपली क्या है, इसके अंदर जितना भी मैंने कोड लिखा है उसको मैं यहाँ पर यूज़ कर सकती हूँ, दोबारा मुझे उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है। यही प्रॉपर्टी आपकी यहाँ पर आकर इनहेरिट हो जाएगी, ठीक है। आपने इनहेरिट किया, ये तो आपके क्लास एक्स के मेंबर है, ठीक है। ये आपके क्या है, क्लास एक्स के मेंबर है, ये आपके क्लास वाई के मेंबर है, ये रहा वाई। लेकिन हमने क्या करा, इस, इसको एक्स को हमने यहाँ पर इनहेरिट कर लिया। तो यहाँ पे जो इसके मेंबर्स हैं, इसके जो बिहेवियर है, जो इसकी प्रॉपर्टीज़ है, उसको हमें बाद में उसकी कोडिंग करने की जरूरत नहीं है। आप जब यहाँ पे उसको मेंशन कर देंगे तो ऑटोमेटिकली इसकी जितनी भी आपकी कोडिंग होगी वो सब आपकी क्लास वाई में भी इनहेरिट हो जाएगी, ठीक है। ये क्लियर हुआ बच्चे। इसके अलावा अगर हम पढ़ते हैं पॉलीमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म मैं लिख देती हूँ यहाँ पर। पॉलीमॉर्फिज्म बेटा जब कोई डेटा एक से ज़्यादा फॉर्म में आता है, जब यूज़ करते हैं आप लोग, तो आपको सिंपली क्या कहलाता है, वो पॉलीमॉर्फिज्म कहलाता है। जब सिंगल डेटा को एक से ज़्यादा फॉर्म में आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं या सेंड कर रहे हैं तो प्रोसेस आपका पॉलीमॉर्फिज्म कहलाता है। दो तरीके हैं इसके इम्प्लीमेंट करने के। एक तो है आपका ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ठीक है, एक तो हो गया इसका बेटा ऑपरेटर ओवरलोडिंग, यहाँ लिख देती हूँ। एक तो हो गया आपका ऑपरेटर ओवरलोडिंग, एक आपका हो गया function function overloading. Function overloading हमने देखा था पिछले वीडियो में, जब आप सेम गेम सेम उस अपने उससे फ़ंक्शन क्रिएट कर रहे हैं ना, सेम नेम से आप लोग फ़ंक्शन क्रिएट करते हैं, उसमें पैरामीटर अलग अलग दे सकते हैं, तब भी वो आपको रिजल्ट देंगे। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं ओवर ऑपरेटर ओवरलोडिंग। जैसे मैं यहाँ पे ले लेता हूँ प्लस का एक ऑपरेटर, तो इस ऑपरेटर का यदि मैं यूज़ करती हूँ इंटीजर के साथ में टू प्लस टू, तो भी मुझे आंसर देगा। अगर मैं इसी ऑपरेटर को यूज़ करती हूँ फॉर, अगर मैं इसको यूज़ करती हूँ ऐसे फ्लोट वैल्यू के साथ, है ना, टेक्सनल वैल्यू के साथ, फ्लोट वैल्यू पता ही है आपको, पॉइंट में जो आपकी वैल्यू होती है वो फ्लोट फ्लोट होती है ना, तब भी आपको क्या करेगा, आंसर दे देगा 5.3। तो आंसर तो ये आपको दे रहा है, ये आपकी ओवरलोडिंग है। इसमें सेम ऑपरेटर को दो अलग अलग पर्पज़ के लिए यूज़ किया गया है, तो ये आपका ऑपरेटर ओवरलोडिंग हो गया। फंक्शन ओवरलोडिंग आपने देखा था, जैसे void void F one function मैंने यहाँ पर बनाया, उसके अंदर मैंने लिख दिया कैरेक्टर एक्स और एक लिख दिया इंट वाई, और उसके अंदर मैंने कुछ काम किया, ठीक है। और सिंपली मैंने यहाँ पर एक फंक्शन और बनाया वॉइड एफ वन, नाम सेम, लेकिन मैंने इसमें दोनों में ही मैंने आपके कैरेक्टर दे दिए। नाम तो सेम है इस फंक्शन का, पर आपके यहाँ पे बिहेव अलग अलग करेगा पैरामीटर के हिसाब से, है ना। यहाँ पे मैंने दे दिया ना, देखिए मैंने वॉइड मैन फंक्शन यहाँ बनाया, वॉइड मैन फंक्शन यहाँ बनाया, वॉइड का मैन नहीं, ओनली वॉइड फंक्शन है ना, मैन तो वो अलग होगा। तो वॉइड फंक्शन मैंने बनाया, यहाँ पे मैंने कैरेक्टर दे दिया एक्स और इंटीजर दे दिया मैंने वाई, लेकिन सेम फंक्शन उसी नाम से मैंने यहाँ बनाया वॉइड फंक्शन वन, यहाँ पे मैंने कैरेक्टर दे दिया और दे दिया हमने दूसरा भी हमने कैरेक्टर दे दिया। तो ये क्या है, नाम तो सेम है फंक्शन का, लेकिन बिहेव अलग अलग है ना। यहाँ पे इंटीजर है, यहाँ पे इंटीजर नहीं है, तो पैरामीटर के हिसाब से ही उसको बिहेव करेगा, ठीक है।
अगर दो मैं पैराग्राफ को कॉलिंग के टाइम से कैरेक्टर देती हूँ तो ये एग्जीक्यूट होगा। अगर मैं एक कैरेक्टर और एक इंटीजर देती हूँ तो ये वाला एग्जीक्यूट होगा। तो सिंपल ये क्या है पॉलीमॉर्फिज्म है। सेम चीज़ को मैं अलग अलग तरीके से कर सकती हूँ। इसके अलावा एक और कॉन्सेप्ट है आपका मॉडुलेटरी, वो आपकी बुक में नहीं है, पर इसको देख लेते हैं ना, छोटा सा समझ लेते हैं। मॉडू ठीक है, मॉडुलरिटी ये क्या होता है बेटा? मॉडुलरिटी मॉडुलरिटी क्या होता है बच्चे? किसी प्रॉब्लम को छोटी छोटी प्रॉब्लम में डिवाइड करना, उसको इतना छोटा कर देना कि उसको मैं इंडिविजुअली सोल्व कर सकती हूँ। फॉर एग्जांपल अगर आप एक सीपीयू को ही देखें तो सीपीयू आपका एक बड़ा बहुत बड़ा सिस्टम है, तो उसको मैं छोटे छोटे पार्ट्स में, जैसे एस एम पी एस है, मदरबोर्ड है, हार्ड डिस्क है, उसको मैं अलग इंडिविजुअली देखूँ तो अपने आप में पूरा का पूरा वो इंडिपेंडेंट है, उसको असेंबल करके ही एक सीपीयू बना जाता है ना। तो सिंपल क्या है, वो आपका मॉडुलरिटी है, बड़े मॉड्यूल्स को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना, तब तक जब तक वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व ना कर सके ना इंडिविजुअल। तो एक बड़ी प्रॉब्लम को छोटे छोटे प्रॉब्लम को डिवाइड करके सॉल्व करना। तो ये जो आपके object oriented programming के जो कॉन्सेप्ट है, तो ये हमारा कंप्लीट हो गए बच्चे। ठीक है, अब आगे की वीडियो में पढ़ेंगे क्लास एंड ऑब्जेक्ट।